नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने ऑनर 7X या फिर किसी भी ऑनर के डिवाइस पर यदि आपको जेस्टर कंट्रोल सेटिंग करना है तो दोस्तों कैसे आप ये कर सकते हैं। आज की इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सेटिंग शो करके बताऊंगा कि कैसे आप जो है जेस्टर को यूज़ कर सकते हैं, इसका कंट्रोल कैसे कैसे यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो कंप्लीट दोस्तों यहाँ पर मैं आपको शो करके बताऊँगा। तो यदि आपको जानना है तो दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अच्छे से समझ लीजिए कैसे आपको जेस्टर यूज़ करना है आपके ऑनर के फ़ोन पर। तो चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। और दोस्तों डायरेक्टली ओपन को या, यहाँ पर दोस्तों डायरेक्टली ओपन करते हैं हमारा सेटिंग को। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके सिस्टम पर जाना है। सिस्टम पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक करना है और ये रहा दोस्तों हमारा जेस्टर सेटिंग। तो इसको आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर थ्री की नेविगेशन सेटिंग है। उसके बाद यहाँ पर है नेविगेशन डॉक, ठीक है, यानी कि आपका जो है यहाँ पर असिस्टिव बॉल आप कह सकते हैं। तो ये दोस्तों वो सेटिंग है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं जेस्टर सेटिंग। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही मैंने जेस्टर सेटिंग ऑन कर दिया, आप देख पा रहे होगे मेरा जो यहाँ पर आ, यहाँ पर जो दोस्तों आपका जो होम बटन है, रिसेंट बटन है और दोस्तों बैक बटन है वो गायब हो चुका है, ठीक है, यहाँ पर नहीं है। तो इसको कैसे कंट्रोल करें? इसको कंट्रोल करने के लिए दोस्तों आपको बैक करना है। तो आप दोस्तों राइट एंड लेफ्ट साइड से भी कर सकते हैं, ठीक है। सिर्फ आपको स्क्रीन के ठीक सामने यहाँ पर स्लाइड करना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसको जो है इस यहाँ से भी कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं, दो दोनों से बैक हो जाते हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैक करना है तो यहाँ से भी कर सकते हैं। और डायरेक्टली होम पर जाने के लिए, ठीक है, डायरेक्टली होम, तो आपको यहाँ नीचे से जो है ऊपर तक स्लाइड कर देना है कुछ इस प्रकार से। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर होम पर आ चुका है। और दोस्तों यहाँ पर आप डायरेक्टली जो है यहाँ से ही रिसेंट को ऑन करना चाहते हैं तो आप नीचे से जो है स्लाइड करके ठीक मिडल पर जाके होल्ड कर दीजिए स्क्रीन को, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर दोस्तों नहीं हुआ, चलिए एक बार करते हैं। तो ऐसा आपको करना है, उसके बाद मिल जाएगा आपका रिसेंट। तो ये है दोस्तों रिसेंट, ठीक है। तो अभी दोस्तों इसको बंद कर लेने के लिए आपको एक टच कर देना है स्क्रीन पर और ये बैक हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही है जेस्टर कंट्रोल, इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। यदि एक बार, एक बार आप इसको यूज़ कर लेते हैं तो हैंड फ्री हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका काम हो जाएगा और आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको ऑफ करना है तो सेम सेटिंग आपको फॉलो करना है, बस आपका यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, आपका बटन्स। तो ये था दोस्तों जेस्टर कंट्रोल। आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.